नमस्कार मैं हूँ ससी आये जार्खन की टॉप 25 पर्मोख खबर जानते हैं जेसेसी लेगा सिर्फ एक परिच्छा जार्खन के हमन्त केविनेट ने गुरुवार को राजे के सिक्षित बेरुजगारों को सरकारी नोकरी में परत्मिकता दी है बतादे जार्खन केविनेट में कूल 27 प्रस्ताव पर मुहर लगी है नियोजर निमावली की स्विक्रिती मिलने के साथ ही राजे में नियोकती पर किरिया की राह असान हो गई है जार्खन करमचारी चयन अयोगद्वारे ली जानेवाली परिक्षा में अब सिर्फ एक परिक्षा अयोजित होगी पीटी परिक्षा की ब्यवस्ता अब खत्म कर दी गई है इसके अलावा जार्खन बिधान सभा का मानसून सत्र तीन से नौ सितंबर दो यारी किस तक जलने के सम्भनधित से क्रिती केबिनेट ने दी है इस दोरान पांच कारे दिवस होंगे मौसम विभाग के अनुसार जार्खन में फिलाल मानसून सक्रिये रहने की सम्भवना है उत्तर बंगाल की खाड़ी में साइक्लोनिक सर्कुलेशन बनने के कारण 8 अगस्तक राज में बारिश हो सकती है मौसम केंद्र के बरिये बैग्यानिक अविसेक अनुसार सबसे अधिक तापमान 36 डिग्री सेल्सियास तापमान देव घर में रहा मानसून आगे भी सक्रिये रहने की उमीद है बतादे एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन उत्तर बंगाल की खाड़ी में बना हुआ है आठ अगस्तक पुरे राज्य में हलके से मदधर्ज की बारिस हो सकती है इसकुल जानने वाले हर बच्चे को मिलेगी साइकलो किताब परदेश कॉंग्रेस अध्यक्स सिम्डेगा जी लगे परभारी मंत्री डाक्टर रामेशर उराव भुद्धवार को दिवसी दोरे पर सिम्डेगा पहुँचे यहाँ पर उन्होंने पाटी की ओर से सदस्यता अभियान को लेकर आविजित बैठक में हिसा लिया डाक्टर उराव ने कहा कि सही मायने में विकास का काम राज्ये में कॉंग्रेस गट बंधन की सरकार कर रही है भाजपा की ओर से अभले ही सबका साथ सबका विकास का दवा किया जाता है लेकिन यह मात्र सलोगन भर बन गया है असली विकास का काम कॉंग्रेस कट पंदन सकार कर रही है राजे में इस्कूल जाने वाले हर बच्चे को साइकल वा किताब उपलब्द कराया जाएगा उन्होंने कहा कि भाजपा सासनकाल में 900 कोड़ रूपए सिर्फ मेला लगाने में खर्च किया जाता था 15-20 दिनों में लागू होगी साड़ी धोती लूंगी योजना डाक्टर रमेशरूराओं ने कहा कि 15-20 दिनों के अंदर सरकाथ सभी को 10 रुपया में वस्तर देने के लिए साड़ी धोती लूंगी योजना लागू करने जा रही है किसानों को समर्थन मुले देने के लिए हम नबाड से 500 कुल रुपय कर्ज भीले रहे हैं ताकि जारखन के लोगों को खाना, कपड़ा, अवास, किसानों को SMP, पेंसन और रासन मुहया करा सके डाक्टर अमेशरुराव ने कहा कि गांधी जी के समय से ही चंदा लेकर कॉंग्रेस का सदस से बनाये जाने की परमपरा रही है भारतिये पूरुस होकी टीम के जीत पर सिम्डेगा में जसन टोक्यो में चल रहे उलमपी गेमस 2020 के पूरुस होकी परिजोगता में भारतिये पूरुस टीम ने तीसरे एवं चोथे अस्थान के लिए खेले गए मैच में जर्मानी को 5-4 से पराजित कर 10 सको बाद ब्रॉंज मेडल पराप्त कर इतियास बना डाला मैच के खत्म होते ही होकी की नरसरी सिम्डेगा में होकी सिम्डेगा के कर्याले में उनके पता दिकारी यह हम खिलाड़ी ढोलना गाड़े के साथ पहुंचे और नाचते गाते वा थी रखते एक दीशरों को जीत की बदाई देने लगे रांची के दो महतपुन सडके होंगी फोरलेन रांची के लोगों के लिए अची ख़बर है बतादे रायधानी रांची को जाम से मुक्ति दिलाने के परियास पथ निर्मान विभागने शुरू कर दिये हैं इसकड़ी में रांची सहर के सीरम टोली चोक से रायंदर चोक होते हुए मेकान तक फलाई ओवर का निर्मान किया जाएगा वही नेवरी कोकर चोक नामकुम रोड को फोरलेन बनाया जाएगा गुरुआर को परियेक्ट भावन सचिवाले मुक्मंत्री है मंसुरेन को प्रस्तावीत फलाई ओवर और फोरलेन के बावत प्रजिजन टेंशन दिखाया गया पतादे पर्थ निर्मान विभाग के सचिव सुनिल कुमान ने प्रस्तावीत जोजनागी जनकारी मुक्मंत्री को दी ज्यार्खन के सभी किसानों को के सिसी का लाव क्रिसी को जार्खन सरकार ने प्रत्मिक्ता वाले छेतर में रखा है यही करण है कि खेती बाड़ी में सहुलियत को लेकर सरकार लागतर पयासर था है पतादे किसानों को खेती के दORAन पुंजी की कमी से परिसारी से बचाने के लिए मुख मिंत्री हमानसुरेन ने तमाम किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड से जोडने का बिसेस निर्देस दे रखा है। पूरे राजे में 30 लाख किसानों का पीम किसान योजना के तहत निमदन हुआ था उन सभी को के सी सी से लवानुईत करने का निर्देश दिया गया है पूरुस हों की टीम की जित पर राजेपाल ने दी बधाई जार्खन के राजेपाल रमेस बैस ने जापान के टोक्यो में चल रहे उलमपिक में पदक जितने के लिए भारतिये पूरुस हों की टीम के सभी खिलाडियों को बधाई वासुब कमनाई दी है राजेपाल ने टोक्यो उलम्पिक में देश के नाम कासे पदक अरजित करने है तू अनेका अनेक बधाई वसुब कमना है देते वे ट्वीट किया उन्होंने ट्विट कर कहा कि भारतिय होके टीम ने एक लंबे अंतराल के बाद ओलंपिक में देश के लिए पदक हासिल कर सरवत्र उत्सा का महल बनाया है सभी लोग उनके इस उपलबधी से हरसिता है सरकार गिराने के मामले में दो दिन की रिमांड राची पुलिस जहरखंड की हैंहन सरकार गिराने के साचीस के आरोप में गिरफ्तार कियेगा तीनों अभियूक्तों को रिमांड पर लेकर पुष्टाष करेगी बतादे सरकार गिराने के साइस राचने क्या रोप में गिरफतार तीनों अवियक्तों को रिमांड पर लेने के लिए राची पुलिस के द्वारा आदालत में आवेदन दिया गया था जारकन में 28 नए केस मिले हैं जो राची से 5, पूर्वी सिमून से 1, धनबाज से 2, रामगर से 1, पच्मी सिमून से 1, कुडर्मा से 2, देवगर से 4, लातेहर से 2, सराय केला से 1, सिमडेगा से 1, गडवा से 2, लोहरदागा से 3, चात्रा से 1, साहिब गंज से 2 मिले हैं जहारकन में 28 मरीश शुस्त भी हुए है जहारकन में कुल एक टिप केस की संक्या 2203 है भारत में 45 एर एक टिप केस की संक्या 4,88,513 है जारखन में एक्टिव केस जारखन में एक्टिव केस एवं गयर सरकारी ITI में नमांकन परकिरिया शुरू जारखन में एक्टिव केस करते हुए कहा कि जब तक नगर निगम के अपिलिये नयाधी करण का गठन नहीं हो जाता तब तक निगम भवन तोड़ने की करवाई नहीं कर सकता दिसंबर में राची आएगी साइंस आइंड टेकनोलोजी एक्सप्रेस ट्रेन आएगी बता देया ट्रेन विज्यान प्रद्योगी विभाग केंद्र सरकार और रेल मंत्राले के सन्यूग स्वयोग से चलाया जा रहा है या परदर्शनी ट्रेन अक्टूबर माह में दिली स्थीत निजामुदीन एस्टेशन से रवाना होगी जो रायपूर अमादाबाद होते हुए हैदराबाद भोनेस्वर रायपूर सहित अने जगो से होते हुए दिसंबर में राची में पहुँचेगी या ट्रेन पांच दिनों तक राची एस्टेशन में ख़़ी रहेगी जार्खन में नोकरी के लिए अब राजे की स्कूल से दसवी बरह हुई अनिवारे जार्खन के हमन सुरेन केबिनेट ने नोकरी से समन्दित एक बड़ा फ्यासला लेते वे परिक्षा संचालन की पांच नियमावली को सरल करने के साथ तीन नई नियुकती नियमावली के गठन के प्रस्ताव पर मुहर लगा दिया है इसके तहत अवराज एक सेवा के अभियार्थी को जार्खन के अस्थानी रिती रिवाज भासा एवं परिवेत का ज्यान होना अनिवारे कर दिया गया है वहीं मैट्रिक अस्तरिय परिक्षा संचालन नियमावली में अवियार्थी की नियुमतम सेखनिक आर्था मिस्वन सोधन किया गया है अब अव्यार्थियों के लिए जर्खन में श्थित मन्याता प्राप सक्निक संस्थानों से निम्तम्मै्ट्रिक या दास विक कग चाउतिन होना अनिवार्य है तीन से नौ सितम्बर तक चलेगा जार्खन बिधान सभा का मांसुन सत्र जार्खन में तीन सितम्बर से शुरू होका नौ सितम्बर तक मांसुन सत्र कायोजन किया जाएगा इस दोरान पांच कार दिवस होंगे जारकुन कैबनेट की हुई बैठक में इस समध में निने लिया गया पहले दिन 3 सितंबर को सपत ग्रहन के अलावा विधान सबसत्रे में नहीं रहने की ओधी में राजेपाल के द्वारा